तो देखिए, रोज़ रोटी सब्ज़ी खाकर अगर आप बोर हो गए हैं या बनाकर बोर हो गए हैं तो आज हम बनाने वाले हैं Rajasthan की फेमस daal dhokli, जो रोटी सब्ज़ी दोनों का आपको स्वाद देने वाली है। नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी Super Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और जब भी आपका रोटी सब्ज़ी बनाने का मन ना करे ना तो आप इसे झट से बना सकते हैं। और dhokli ऐसी होगी जो मुँह में जाकर घुलने वाली। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको मेरी रेसिपियां कैसी लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताएगा। तो चलिए बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी daal dhokli. तो देखिए, daal dhokli बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक कप अरहर की दाल ली है, जिसे तुअर दाल भी कहते हैं। यहाँ पर मैं एक दाल से इसे बना रही हूँ, आप चाहे तो यहाँ पर मिक्स दाल भी ले सकते हैं। अब इसे एक बर्तन में डाल लेते हैं और इसे वॉश करना है। तो यहाँ पर इसमें पानी डालकर अच्छे से इसे धो लीजिए और धोने के बाद आपको इसे 10 से 15 मिनट के लिए भिगोकर छोड़ देना है। यहाँ पर मेरे पास टाइम नहीं है तो मैं क्या कर रही हूँ, सिर्फ 10 मिनट के लिए इसे भिगोकर छोड़ूंगी और उसके बाद इसका पानी हटा देंगे। अब यहाँ पर देखिए ये अच्छे से भीग रही है और यहाँ पर मैंने कुकर लिया है, तो जो दाल थी ना उसका पानी मैंने हटा दिया है, 10 मिनट इसे भिगोया है। अगर आपके पास समय हो तो ज़्यादा देर भी इसे भिगो सकते हैं। दाल को कुकर में डाल दीजिए और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालने के बाद आधा चम्मच नमक डाल दीजिए। और जिस कप से हमने मापा था ना उसी से माप कर मैं डाल रही हूँ 1.5 कप पानी। और अब इसे गैस पर रखेंगे और अच्छा सा एक उबाल ले लेते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ देखिए दाल में अच्छा उबाल आ गया है और जो आपको झाग दिख रहे हैं ना, ये सारे झाग इसके ऊपर से हटा दीजिए। मैं जब भी दाल बनाती हूँ ना तो इस तरह से झाग अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ, उसके बाद इसे पकाते हैं, यानी कि ढक्कन लगाते हैं। अब झाग अच्छे से निकल चुके हैं तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ इसमें आधा चम्मच घी, ताकि दाल का टेस्ट भी अच्छा हो और ये उफन कर बाहर भी नहीं आएगी। अब इसे ढक्कन लगा दीजिए और ढक्कन लगाने के बाद 4 विसल इसमें ले लीजिएगा। दाल को हमें अच्छे से मैश करते हुए पकाना है, तो इसे छोड़ देते हैं। और यहाँ पर dhokli बनाएंगे तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा बर्तन लिया है, इसमें डाल रही हूँ मैं गेहूं का आटा 1 कप। आप कोई भी कटोरी का मेजरमेंट ले लीजिएगा। और यहाँ पर ये गेहूं का आटा जिसे चपाती बनाते हैं वही वाला आटा लिया है, सादा आटा है। अब यहाँ पर 2 चम्मच इसमें डाल रही हूँ बेसन। बेसन से टेस्ट बहुत अच्छा आता है dhokli का। अब यहाँ पर कुछ मसाले ऐड करेंगे। चौथाई चम्मच जितनी डाल रही हूँ यहाँ पर हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर। और यहाँ पर 1 चुटकी मैंने अजवाइन ली है, हाथों से क्रश करके थोड़ा सा डाल दीजिए। और आधा चम्मच से थोड़ा कम मैंने नमक लिया है, नमक स्वाद के अनुसार ले लीजिएगा। और 1 चुटकी यहाँ पर गरम मसाला लिया है। अब इसे बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनाने के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ 1 टेबलस्पून देसी घी। और यहाँ पर देखिए इसे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पर मैं डाल रही हूँ 1 चम्मच दही, ज़रूर डालकर देखिएगा, बहुत बढ़िया बनता है। अब यहाँ पर देखिए इसमें डाल रही हूँ मैं हरा धनिया, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालेंगे, इससे टेस्ट भी बढ़ेगा और दिखने में भी dhokli है ना बहुत सुंदर दिखेगी। तो अब अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिए, बढ़िया से मिला लीजिए। और अब इसका आटा लगाएंगे तो आटा आपको बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है और बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं करना है। तो यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए मैं इसका आटा लगा लेती हूँ। जैसे पूरियों का आटा लगाते हैं ना, वैसा आटा आपको लगा कर रखना है। अब यहाँ पर देखिए मैंने इसका आटा अच्छे से लगा लिया है देखिए। और अब क्या करेंगे, इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे। ये देखिए बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं है और सॉफ्ट भी नहीं है। तो यहाँ पर मैं इसे ढककर 10 मिनट के लिए छोड़ूंगी, उसके बाद इसकी dhokli बनाएंगे। अब यहाँ देखिए 10 मिनट हो चुकी है, आटा अच्छे से रेस्ट कर चुका है। ये देखिए अब यहाँ पर क्या करेंगे, थोड़ा सा घी इसके ऊपर लगाएँगे ताकि हाथों को ये चिपके ना, और थोड़ा सा इसे मसल लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए dhokli है ना, मैं आपको दो तरह से बनाना दिखाती हूँ। पहले मैंने जिस तरह से आप लोगों के साथ शेयर की ना, वैसे आपको क्या करना है, छोटे छोटे पोर्शन लेने, इस तरह से गोल गोल बना लीजिए और फिर इस तरह से अंगूठे से इसमें निशान कर दीजिए। ऐसे dhokli बनती है, अगर आप चाहें तो ऐसे बना सकते हैं, लेकिन आज मैं थोड़ा अलग तरीके से बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पर है ना, एक बड़ा सा पोर्शन ले लीजिए, एक बड़ा सा पेड़ा बना लीजिए और यहाँ पर मैंने चकला बेलन लिया है और उस पर मैंने घी लगा दिया है। बेलन पर भी अच्छे से घी लगा देंगे ताकि जो आटा है ना चिपकेगा नहीं। अब इसकी रोटी बेल लीजिए, तो बहुत ज़्यादा पतली मत कीजिएगा और बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं रखनी है। मोटा रखेंगे तो अच्छे से पक नहीं पाएगी और ज़्यादा पतला करेंगे तो क्या होगा ना, दाल में जाकर टूट जाएगी। तो यहाँ पर देखिए मैं इसकी एक रोटी सी बना रही हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। अब यहाँ देखिए मैंने इसे इस तरह से रखा है, देखिए इतना मोटा मैंने इसे रखा है। अब यहाँ पर एक गिलास या कोई भी कटोरी जो हो ना, जिससे इस तरह से कटिंग हो सके, तो यहाँ पर गोल गोल पूरियाँ सी काट लेनी है हमें इस तरह से। देखिए आप चाहे तो छोटी छोटी सी लोई बनाकर उसकी पूरी बना सकते हैं, लेकिन ये इजी तरीका है बहुत ही। यहाँ देखिए मैंने इसे कट कर लिया है और ये जो साइड्स का बचा है ना, इससे आप फिर से dhokli इस तरह से बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए चार पूरी बनकर तैयार है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर मैंने पानी लिया है, अच्छे से पानी लगा दीजिए और पानी लगाने के बाद आपको क्या करना है, एक पूरी हाथ में लेनी है और जिस तरह से आप वीडियो में देख रहे हैं दो सिरे को इस तरह से जोड़ना है और जो इधर वाले सिरे हैं उन्हें भी इस तरह से जोड़ देना है। देखिए इस तरह से ये dhokli हम बनाकर तैयार करेंगे, जो दिखने में भी सुंदर लगती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो फिर से आप लोगों को दिखा देती हूँ। इस तरह से एक पूरी लीजिए और चारों कोनों को इस तरह से जोड़ दीजिए। देखिए तो ये देखिए फिर से इस तरह से आपको इस तरह से पानी लगाना है और एक पूरी को हाथ में उठाना है इस तरह से और दोनों सिरों को इस तरह से जोड़ लीजिएगा और जो बचे हैं ना इस वाले, ये भी जोड़ दीजिए, यानी कि चार इसके कोनर बन जाते हैं इस तरह से। तो ऐसे आपको सारी जो dhokli है ना बनाकर तैयार करनी है। ऐसे क्या हो ना, बहुत सुंदर भी लगती है, बच्चों को भी बहुत पसंद आती है डिज़ाइन। ये देखिए तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से ये सारी dhokli बनाई है। जैसा कि मैंने बताया आप सादा वाली dhokli भी बना सकते हैं। तो इस तरह से मैं क्या करूँगी, सारी dhokli बना लूँगी, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। अब यहाँ देखिए dhokli जो है ना सारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो इसे साइड में रखेंगे और जो हमारा हमने दाल पका कर रखी थी ना वो देख लेते हैं। कुकर जो अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब दाल देख लीजिए कितने अच्छे से मैश हो गई है और पानी भी इसमें बिल्कुल ज़्यादा नहीं है, यानी कि पानी है ही नहीं। देखिए पानी तो हम इसमें और डालने वाले हैं बाद में। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से गाढ़ी गाढ़ी हो गई है ना दाल और अच्छे से मैश हो गई है दाल, बिल्कुल भी आपको खड़ी नहीं दिख रही है। देखिए तो बस अब क्या करेंगे, daal dhokli बनाएँगे। तो यहाँ मैंने गैस पर एक बड़ी सी कढ़ाई रखी है, उसमें एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाला है। तो तेल की जगह आप यहाँ पर इसे घी में भी बना सकते हैं। अब यहाँ तेल अच्छे से गर्म हो चुका है तो उसमें डालेंगे आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा, दो पिंच हींग डाल रही हूँ। अब यहाँ पर एक बड़े साइज के प्याज को चॉप करके लिया है, वो इसमें ऐड कर देते हैं और बढ़िया से इसे मिक्स कर देते हैं और इसे भून लेंगे।
गैस को यहाँ पर मैंने फुल किया हुआ है, आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं गैस को। अब यहाँ देखिए हल्का सा प्याज हमारा भुना है, बहुत ज़्यादा नहीं भुना है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर दो हरी मिर्च ली थी, उसे बारीक कट कर लिया है, ये भी इसमें ऐड कर देते हैं। प्याज के साथ ही अच्छे से भुन जाएगी और प्याज को बहुत अच्छे से भूनना है आपको, कलर चेंज होने तक इसे भूनेंगे। अब यहाँ देखिए प्याज अच्छे से भुन चुका है, कलर भी इसका अच्छे से चेंज हो चुका है देखिए। अब यहाँ पर देखिए मैंने दो टमाटर लिए हैं, उसे इस तरह से छिलके हटाने के बाद मोटा मोटा कट कर लिया है, ये भी इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से इसे मिला देंगे ताकि इसे अच्छे से भूनेंगे। अब यहाँ पर इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि जो टमाटर ना जल्दी से गल जाएँगे। तो दो चुटकी जितना नमक डाला है, बहुत ज़्यादा नहीं डाला है। अब इसे अच्छे से भुनने दीजिए, यानी कि अच्छे से पकने दीजिए और बीच बीच में आप इसे थोड़ा चलाते रहिएगा। अब यहाँ पर देखिए टमाटर अच्छे से भुन चुके हैं। जब मैं इस तरह से चम्मच से तोड़ रही हूँ तो बढ़िया से मैश हो रहे हैं। ये देखिए बढ़िया से तैयार हो चुके हैं, टमाटर अच्छे से भुन गए हैं ना। तो गैस को यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा सा मीडियम कर दिया है। एक चम्मच इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, क्योंकि जब आप लहसुन अदरक का पेस्ट डालते हैं ना तो थोड़ा सा चिपकने लगता है, तो गैस को थोड़ा सा स्लो कर लीजिएगा। अब इसे आधे मिनट के लिए भून लीजिए इस तरह से ही। अब यहाँ पर देखिए ये भी अच्छे से भुन चुका है बढ़िया से। अब इसमें डालेंगे हम कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे और टमाटर देखिए कितने अच्छे से मैश हो गए ना। अब यहाँ पर डाल रही हूँ मैं चौथाई चम्मच जितनी हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। सभी को अच्छे से मिला लीजिए और इस तरह से थोड़ा सा भून लीजिए और भूनने के बाद आप इसमें पानी डाल दीजिए, क्योंकि आप ज़्यादा इस तरह से भूनेंगे तो मसाले जो है ना जल जाएँगे। अब यहाँ पर देखिए थोड़ा सा इसमें पानी डाल रही हूँ और इसे बढ़िया से भूनेंगे। जब तक ये ऑयल ना छोड़े तब तक आपको इसे भूनना है और बीच बीच में आप इसे थोड़ा चलाते रहिएगा। अब यहाँ पर देखिए मसाला जो है ना अच्छे से भुन चुका है और किस तरह से इस पर ऑयल आ गया है, देखिए कितने अच्छे से ये भुन गया है। बस इससे ज़्यादा इसे नहीं भूनेंगे। अब क्या करेंगे, जो दाल आपको साइड में दिख रही है ना कुकर के, वो इसमें डालनी है हमें। तो यहाँ पर देखिए गाढ़ी कितनी हो गई है, दाल ठंडी होने के बाद बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। तो यहाँ पर कुकर में क्या कर रही हूँ मैं, थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ ताकि अच्छे से सारी दाल जो भी लगी हुई ना कुकर में वो इसमें आ जाएगी। ये देखिए, और अब अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिए और मिक्स करने के बाद आपको इसमें पानी डालना है। तो यहाँ पर इसमें देखिए मैं पानी डालूंगी, मिला दिया है मैंने अच्छे से। अब यहाँ पर देखिए आधा कप ये डाला मैंने और एक कप ये आधा कप फिर से डाल रही हूँ। टोटल यहाँ पर मैंने दो कप पानी का इस्तेमाल किया है और अच्छे से मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद इसे बढ़िया सा उबाल आने देंगे। उससे पहले हम यहाँ पर इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, क्योंकि नमक हमें इसमें थोड़ा ही डाला था। अब यहाँ देखिए मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच से थोड़ा कम नमक। नमक देख कर ही डालेगा, क्योंकि हमने दाल में भी डाला था, ढोकली में भी डाला था और जब टमाटर को भुना था ना तब भी थोड़ा सा नमक डाला था। अब इसमें देखिए अच्छा सा उबाल आने लगा है। उबाल आने के बाद या आप इसमें ढोकली डालिएगा, वरना क्या होगा, चिपक जाएगी। तो जब इस तरह से उबाल आए तो एक एक ढोकली करके इसमें डाल दीजिए। यहाँ देखिए जो ढोकलियाँ थी ना वो सारी इसमें डाल देती हूँ, एक एक करके डाल रही हूँ। और देखिए किस तरह से ढोकली नीचे जाकर बैठ रही है ना, जैसे जैसे ये पकेगी ऊपर उठकर आ जाएगी और दाल के ऊपर तैरने लगेगी। यहाँ पर देखिए मैं एक एक करके सारी ढोकली इसमें डाले जा रही हूँ।
तो यहाँ मैंने सारी ढोकली इसमें डाल दी है और हल्के हाथों से चम्मच से इसे चला दीजिएगा। ज़ोर ज़ोर से मत चलाइएगा क्योंकि अभी जो ढोकली ना कच्ची है वरना टूट जाएगी। तो बस इस तरह से हल्के हल्के हाथों से आपको इसे चला देना है। और फिर से इसे चला देती हूँ। देखिए अच्छा सा उबाल आ रहा है। गैस को मैंने फुल किया हुआ है। गैस को स्लो मत कीजिएगा, इस समय आपको फुल ही रखना है। ये देखिए चला दिया है यहाँ पर और इसे पकने देते हैं। तो टोटल हमें इसे 20 मिनट तक पकाना होगा, लेकिन बीच बीच में आपको दिखाती रही हूँ। यहाँ देखिए पाँच से छः मिनट हुई है और दाल जो है ना थोड़ी गाढ़ी हो गई है। तो दाल गाढ़ी हो जाए तब आपको इसमें पानी डालना है, लेकिन पानी ठंडा नहीं डालना है। मैंने साइड में देखिए गर्म पानी रखा हुआ है, तो मैं इसमें गर्म पानी का इस्तेमाल करूँगी ताकि इसका प्रोसेस जो है ना रुके नहीं। यहाँ देखिए दाल किस तरह से गाढ़ी हो गई, तो यहाँ पर जो पानी गर्म किया था हमने वो इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप पानी का और इस्तेमाल किया है। आप यहाँ पर पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो एक कप पानी इसमें और डाल देती हूँ। और देखिए उबाल इस तरह से बना हुआ है ना, ये बना हुआ रहना चाहिए। तो चलिए इसे फिर से बनने देती हूँ और बीच बीच में थोड़ा इस तरह से चलाते रहेंगे। आप इसे ढककर पका लीजिएगा, मैं इसे बाद में ढकने वाली हूँ। अभी इस ऐसे पकाऊंगी दस मिनट के लिए। और ये देखिए बीच बीच में इसे थोड़ा चलाती जा रही हूँ। जैसे आपको लगे कि दाल गाढ़ी हो गई तो आप थोड़ा इसमें पानी डाल सकते हैं गर्म करके। और ये देखिए हमारी ढोकली ना कुछ कुछ ऊपर तैरने लगी है। देखिए अब क्या कर रही हूँ मैं, इसे ढककर पकाऊंगी दस मिनट के लिए और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी। आप यहाँ देखिए जो ढोकली है ना उसे पकते हुए अभी काफ़ी टाइम नहीं हुआ है, लेकिन ये अभी पकी नहीं है। देखिए इसमें पानी है तो क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा और पकाएंगे। अभी आपको देखिए दाल पतली ही लग रही है ना, तो टोटल यहाँ पर मैंने कहा आपको बीस मिनट तक आप इसे पका सकते हो। तो चलिए इसे दो से तीन मिनट के लिए और पकाती हूँ। तो ढककर छोड़ दूँगी। ढककर पकाने से क्या होता है ना, जल्दी सी पक जाती है ये। तो चलिए मैं इसे ढककर छोड़ देती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। अब यहाँ देखें बीस से बाईस मिनट हो चुके हैं मुझे ढोकली को पकाते हुए और दाल एकदम परफेक्ट है, बिल्कुल भी गाढ़ी नहीं हुई है, पतली नहीं है देखिए, और ढोकली भी अच्छे से पक चुकी है। आपको इसे चेक करना होगा। अगर आप वैसे तो आप पका सकते हैं बीस से बाईस मिनट में अच्छे से पक जाती है, लेकिन आपने अगर बहुत ज़्यादा मोटी बना दी होगी ना ढोकली तो वो पकने में थोड़ा समय ले लेगी। अब यहाँ पर देखिए मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, गैस को मैंने स्लो किया हुआ है और ढोकली देख लीजिए कितने अच्छे से फूल गई है, कितने अच्छे से बनी है। तो चलिए कट करके दिखाती हूँ आपको। इस तरह से थोड़ा सा इसे चेक करना है। इस तरह से देखिए ढोकली को एक ढोकली आप इस तरह से चम्मच में ले लीजिए और नाइफ से इसे कट करके देखिए। और ये देखिए कितने आराम से सॉफ्ट है एकदम, बिल्कुल बढ़िया से मक्खन की जैसे मैंने इसे कट किया ना तो कट हो रही है। और देखिए बिल्कुल भी कच्ची नहीं लग रही है। तो बस ये ढोकली बनकर तैयार हो चुकी है। तो बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है इसे, तो इसमें आपको रोटी सब्जी दोनों का टेस्ट आता है। यहाँ पर मैंने हरा धनिया इसमें डाल दिया है और अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच घी। घी से स्वाद बहुत अच्छा आता है। बढ़िया से मिक्स कर दीजिए और गर्मा गर्म इसे सर्व करेंगे। तो यहाँ पर मैंने गैस ऑफ कर दिया है और अब इसे सर्व कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक थाली ली है, थाली में इसे सर्व कर रही हूँ।
और ये ढोकली है ना, बहुत गज़ब लगती है, बच्चों को सबको बहुत पसंद आती है। आप इस पर प्याज वगैरह डालकर, नींबू डालकर खा सकते हैं, पापड़ वगैरह डालकर भी खा सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने इस पर थोड़ा सा हरा धनिया डाला है ताकि अच्छी लगे। और आप इस पर प्याज भी डाल सकते हैं। मैं अभी सारी में प्याज नहीं डाल रही हूँ और यहाँ पर थोड़ा सा घी भी डाल दिया है। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको मेरी रेसिपियां कैसी लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और ये रेसिपी कैसी लगी है ये बताइएगा। ये देखिए हमारी ढोकली बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, मुंह में जाकर घुलने वाली है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।